हेलो गाइज वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि हम लोग मेडियेवल हिस्टी पर रहे हैं और ये इस सीरीज का दूसरा लेक्चर है अगर आप लोगों ने पहला नहीं देखा तो उसे जाके जरूर देखिए चलिए आप स्टार्ट करते ह था है इस पर लोगों ने फाला लेक्चर में फरस्ट ने तो प्लीज जाके देखिया चलिए अब सबसे पहला कोस्चन की इंडिया का आया था तो ये 1170 में इंडिया आया था अब इसके बारे में मैं आपको कुछ इंपन सतर्सिंच लिखाता है वह आप देख कहलेशे सबस कि मुहम्मद गौरी किस रीजन पर सबसे पहले आक्रमन किया था और कब किया था तो नोट करके लिख लेजिए यह 1175 यह किस पर आक्रमन किया था तो मुल्तान पर ठीक है मैं लिख भी देता हूँ साथ साथ इसके बाद यह राता है 1178 और इसमें क्या होता है न कि एक बेटल होता है बेटल अब गुजरात जिसे बोलते हैं बेटल अब गुजरात ठीक है या कयादरा बोलते हैं बेटल अब गुजरात या कयादरा के नाम से जाना जाता है अब यह कोस्चन आता है कि यह बेटल कब हुआ था यह तो देख लिए 1178 अब यह पूछा जाता है कि यह किसके किसके बीच में हुआ था ठीक है तो एक तरब था मोहम्मद गौरी ठीक है दूसरी तरब कौन था मूल मूल राज सकेंड या दूतिय बोला जाता है इसे ठीक है और यह मूल राज टू कौन सा डैनेश्टी का सा सकता तो यह चालुक्या डैनेश्टी चालुक्या डैनेश्टी का सकता और इसमें वीनर कौन हुआ तो वीनर हुआ मूल राज टू लिख रहता हूं कि देख़े कोश्चेन ऐसे पूचेगा न कि जब मुहहंद घौरी इंडिया के तो सब से पहले ड़ार हार कर नांस के ड्लारी अ electron कि're क्याद्रा उसी को क्याद्रा बोलते हैं यह कब हुआ था 1178 तो यह देख लिए important fact अब यह राता है 1189 देखिए इसमें क्या होता है ना छोटे छोटे रीजन होते हैं जिसको यह जीतना चालू करें देता है ठीक है डारेक्ट बरे पर आक्रमन नहीं करता है यह सबसे पहले पेसावर 1189 सबसे पहले पेसावर को यह कबजा करता है फिर यह राता है 1185 इसमें यह सियाल कोट को अपने कबजे में लेता है सियाल कोट उपर इसका कबजा होता है फिर यह राता है 1186 देखिए धीरे धीरे इंद करें बाइते चल जा रहे हैं कि इंडिया में इसका क्या-क्या रोल है कैसे कैसे आया 1186 में क्या होता है कि यह हूल पंजाब पे कबजा कर लेता है हूल पंजाब ठीक है पूरे पंजाब पे कबजा होने के बाद बाद टाइम आता है 1191 इसमें एक इंपोर्टेंट बेटल रहा जाता है किसके किसके बीच में प्रित्वी रज चवहान के बीच में और गौरी के बीच में कौन सा बेटल फर्स्ट बेटल अब तराइन ठीक है फर्स्ट बेटल अब तराइन ठीक है चलिए इसके बारे में आगे देखते हैं देखिया इन दे इयर एक 1170 मोहमद गौरी केम टू इंडिया यह तो आपको मैंने बता चुका कि 1170 में आया था और थिरी इंपोर्टेंट बेटल ठीक है थिरी बेटल फाउट इंडिया ठीक है अब देखिये पहला फर्स्ट बेटल अब तराइन दूसरा सकेंड बेटल अब तराइन तीसरा बेटल अब चंदावर देखिये फर्स्ट बेटल अफ तराइन किसके किसके बीच में तो गौरी और प्रिथवी राज्चावान के बीच में और प्रिथवी राज्चावान को हम लोग दो और नामों से जानते हैं इसे ध्यानते लिजिए नहीं तो था confusion होता है मैं से लिख लेता हूं की कि इसे कौन कनाम से जाना जाता है लेखियें प्रिथवी प्रिथवी राज ठर्ड तीरतिय का नाम है और इसि एक नाम से और जाना जाता है राएपितुण अ यह सब इंपोर्टेंट है बहुत सारा एक्जाम में आपको देखने को मिल जागा है रायपी तोरा के नाम से कौन जाना जाता है इसे आप लोग अपने लैंग्वेज में नोट कर लिजेगा ठीक है और इसका वीनर कौन था फर्स्ट बेटल अफ तराइन का वीनर और यह देखे लिजे पीछे यह आपको बता दिया है अलेवन नैंटी वन इसका सकेंड बेटल अफ तराइन का यह अलेवन नैंटी टू था कहीं कहीं 93 भी लिखा मिल जाएगा तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं हो ना और देखे इसमें फर्स्ट बेटल अफ तराइन में वीनर कौन था प्रिथवीराज चौहान वीनर सकेंड बेटल अगले साल फिर बेटल होता है मतलब इसे छोज देते हैं प्रिथवीराज चौ के द्वारा प्रापत होता है मतलब राजा जै चन अपना समर्थन सकेंड बेटल अप्राइन में घौरी को अपना समर्थन देते हैं ठीक है तो जिसके करण प्रिथवीराज चौहान को हार का सामना करना परता हो और इन्हें कैद कर लिया जाता है फिर कुछ टाइम के बार इन्हें फासी की फासी नहीं मतलब मिर्त्यु दंड की सजा हो जाती है और मिर्त्यु दंड दे दिया जाता है यह कब हुआ एक 1192 वीनर कौन था इसका तो याद रखेगा गौरी ठीक है अब आते हैं अब देख ले जाए यह दो बेटल हुआ तीस्रा बेटल 1194 में लशाइ किस नाम से बेटल उव चंदावर हुआ था यह कौन राया जagarचंद के बीच में और विनर कौन होता तो इसमें भी गौरी होता है ठीक है गौरी विनर और एक कोश्टन यहाँ से यह आता है कि राजा जरचंद जो थे कहा कहा केशा साथ सकते है तो ये कन्नौज के थे हैं, कन्नौज के रूरल थे हैं, कन्नौज के सासक थे हैं, और 1193 में ही हैं, ठीक है, दिल्ली को, दिल्ली जो है, उसको मुहम्मद गौरी ने अपना राजधानी घोसित किया, यानि अपना राजधानी बनाया, तो ये याद रखिएगा, कहीं कहीं देखने को मिल जाता है, कि 1193 में ही, मुहम्मद गौरी ने दिल्ली को अपना राजधानी बनाया, ठीक है, अब चलिए, आगे चलते हैं, आगे इसके बारे में देखते हैं, देखिए, सकेंड बेटल जो मैंने आपको पहले बताया कि मुहम्मद गौरी वाज सपोर्टेड वाय राजा जैचन, कौन सपोर्ट कर रहा था सकेंड बैटल में, तो राजा जैचन, यह आपको मैं पीछे बता चुका हूँ, अब एक इंपोर्टेंट कोर्चन, यह भरी-भरी इंपोर्टेंट है, से आप लोग नोट कहें लेजे, मुहमद गौरी इसू लक्ष्मी कोईन, लक्ष्मी कोईन कौन इसू किया है, कौन मतलब चलाया भारत में, तो मुहमद गौरी, अब देखिए, उसका एक चीफ कमांडर था, नाम क्या था, उसका बक्तियार खिल जी, ठीक है, चीफ कमांडर तोर फोर किया, जला दिया, और कहा जाता है कि 6 महीने तक नालंदा इंवर्सिटी की किताबे जलती रही थी, और इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर देख लेते हैं, इस टॉपिक का तो नहीं है, लेकिन इससे जुड़ा हुआ है, पीछे पज़ना है, एंसी गुप्ता, कुमार गुप्त, ठीक है, ये गुप्ता दाइनेश्टी का रूलल था, और इसे एक नाम से और जाना जाता है, मतलब ये महाराजा धिराज की उपाधी धारन की थी, किस नाम से, महाराजा धिराज ठीक है यह यार रखेगा इंपोर्टेंट है कि महाराज धिराज की उपाद ही किसने धारन किया हुआ है किया हुआ था तो यह कुमार गुप्त होगा और यह नालंदा इंवर्सिटी का स्टेजिस्मेंट किया था और नेट्स वर्शस पूछा जाते हैं यह कब बना था तो यह 270 इस बी में इस से नोट नोट करेते जाई쪽 करें यह बहुत सारा एक्जाम में district में लिख रहता हूं भागलपूर district ठीक है और इसे किसनी बनवाय रहा था तो बंगाल के सासक होते थे पाल वंस पाल डाइनेस्टी उसके एक सासक है राजा धरम पाल ठीक है राजा धरम पाल पाल डाइनेस्टी के सासक थे जो बंगाल का सासक था उन्होंने बनवाय था अब नेक्स्ट क्वेश्चन यह पूछा जाता है यह कब से लेकर मतलब कब बनाया तो 7th century से 8th century के बीच मे है ठीक है यहां तक कोई डाउट तो नहीं होगा आई हो कोई डाउट नहीं हो अब चलिया आगे देखते हैं देखिया मोहमद गौरी वाज किल्ड भाय खोखर ट्राइब ठीक है इसे खोखर ट्राइब द्वारा मतलब मार दिया गया एक्चली में हुआ क्या था ना कि यह गजनी जा रहा था ठीक है मोहमद गौरी जो है यहां गौरी छूट गया लिख लिजगा वो गजनी जा रहा था और पंद्रा मार्च 1206 खोखर ट्राइब के मुटभेर में यह मारा जाता है अब इसका तो समराज यह तो बहुत बड़ा हो चुका था तो इसके देथ के बाद इसका एड्मिनिस्टेशन जो है इसका स्लेव स्लेव कौन था इसका कुत्वद्दिन एवग इसके हाथों में चला जाता है ठीक है अब कुत्वद्दिन एवग के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्टर देख लेते हैं यह 1193 ठीक है इसने मेरत और दिल्ली को जीता था किसे जीता था मेरत और देल्ली ठीक है बाद में 1193 में ही इसे राजधानी घोषित किया गया आप लोग को तो पता ही है मैंने बचता चुका है ठीक है और एक आता है 1194 इसी के द्वारा मतलब यह आइबक के द्वारा ही है ध्यान रखिएगा अजमेर को जीता गया अजमेर जो राजस्थान में है उसे जीता गया ठीक है यह दोनों भी इंपोर्टेंट है याद रखिएगा अब यहां से आपका मोहमद गोरी से जितना डिलेटेल बनता है कोस्टन यह सारा जितना तेहोरी यह सारा चीच खतर मोलता है जितना फैक्त बनता है यह खतर मोलता है हमें जरूर बताइजागा कि आपको लेक्चर कैसा लगा और इससे बाहर कोष्टन ओrend को survey कोशन पूछेगा तो इससे। question आपको देखने को नहीं मिलेगा तो आपको lecture कैसा लगा comment किजिए like किजिए share किजिए धन्यवाद